नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे यदि लोक सूचना पदाधिकारी PIO प्रथम अपीलीय पदाधिकारी फर्स्ट एप्लीकेंट अथॉरिटी द्वारा आरटीआई एक्ट 2005 का पालन नहीं किया जाता है एवं सूचना आयोग के आदेश के बावजूद भी PIO और फर्स्ट एप्लीकेंट अथॉरिटी ससमय दोषी पर कार्रवाई नहीं करते हैं या राज्य सूचना आयोग SIC भी ससमय सूचना दिलवाने में असमर्थ हो, तो इसकी जानकारी मैं माननीय मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय को दिया था। आप लोग भी इस तरह करके सर्वोच्च न्यायालय supreme court में माननीय मुख्य न्यायाधीश के संज्ञान में देने का प्रयास अवश्य करें। मैंने कुछ दिन पहले ही लगभग छः माह या छः माह के करीब मैं आपको बता रहा हूँ, सोलह पाँच दो हज़ार बाईस को एक शिकायत आवेदन के रूप में आवेदन प्रेषित किया था। आप लोग का भी शिकायत अधिकांश रहता है कि सूचना आयोग भी ससमय सूचना दिलवाने में असमर्थ है तथा आरटीआई कार्यकर्ता की हत्या भी करवा दी जाती है। इस प्रकार की घटना मेरे साथ भी एक बार हो चुकी है और अब भी लोक सूचना पदाधिकारी मेरे प्रतिपक्षीगण से मेरी हत्या करवाने की साजिश रचते आ रहे हैं। इसी संबंध में मैंने एक आवेदन प्रेषित किया था, आप लोग देखें। सत्यमेव जयते श्रीमान माननीय मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली, यह पिन कोड है, आप लोग अवश्य लिखेंगे। विषय में बिहार राज्य के लोक सूचना पदाधिकारी PIO प्रथम अपीलीय पदाधिकारी फर्स्ट एप्लीकेंट अथॉरिटी द्वारा आरटीआई एक्ट 2005 के तहत ससमय उचित कार्रवाई न करने व ससमय वांछित सूचना प्रदान न करने के संबंध में है। प्रसंग राज्य सूचना आयोग बिहार पटना के वाद संख्या इतना, वाद संख्या इतना, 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 इतना में आदेश के बावजूद दोषी पर नियमानुसार ससमय कार्रवाई नहीं करने के संबंध में मैंने यह एक शिकायत बाद सर्वोच्च न्यायालय supreme court के मुख्य न्यायाधीश को प्रेषित किया है। इस प्रकार आप आरटीआई से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं, भ्रष्टाचार से संलिप्त PIO या अन्य पदाधिकारी के खिलाफ शिकायत वाद दायर करना चाहते हैं, इस प्रकार की जानकारी लेना चाहते हैं तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करें कि जिससे हर भारतीय को अपने अधिकार के बारे में जानकारी हो सके और वो भ्रष्ट PIO या किसी लोक सेवक के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को भी अपनी शिकायत प्रेषित कर सके। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। आगे मैंने लिखा है, महाशय मैं प्रवीण कुमार शर्मा दिव्यांग, अपना पूरा पता लिखेंगे, राज्य सहित पिन कोड सहित लिख देंगे। सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला, बिहार राज्य के लोक सूचना पदाधिकारी प्रथम अपीलीय पदाधिकारी द्वारा RTI एक्ट 2005 के तहत ससमय सूचना प्रदान नहीं की जाती है। दूसरा, राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के आदेश के बाद भी ससमय सही वांछित सूचना प्रदान नहीं की जा रही है। तीसरा, भ्रष्टाचार के कारण PIO द्वारा जानबूझकर ससमय सूचना नहीं दी जाती एवं प्रथम अपीलीय पदाधिकारी भी ससमय सूचना प्रदान करवाने में विफल हैं। सूचना आयोग द्वारा भी वांछित सूचना प्रदान करवाने में वर्षों लगा देते हैं। चौथा, मैंने कई पुलिस पदाधिकारी व अन्य के सफ़ेद झूठे रिपोर्ट का खुलासा आयोग के समक्ष किया हूँ। इस कारण उपर्युक्त वर्णित वाद संख्या के लोक सूचना पदाधिकारी व प्रथम अपीलीय पदाधिकारी द्वारा मेरे प्रतिपक्षीगण से मिलकर मेरी हत्या करवा सकते हैं। मेरे पूरे परिवार के जान माल की क्षति हमेशा बनी रहती है। मेरी हत्या कभी भी कहीं भी करवाई जा सकती है। यदि मेरी हत्या की जाती है तो इसके में दोषी PIO भी होंगे। अतः श्रीमान से करबद्ध प्रार्थना है कि वर्णित वाद में दोषी पर शीघ्र कार्रवाई करने का निर्देश देते हुए मुझ दिव्यांग के पूरे परिवार व संपत्ति की सुरक्षा प्रदान करने का आदेश देते हुए न्याय दिलाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर RTI कार्यकर्ता भागलपुर। जितने भी वाद में आदेश पारित हुआ था बिहार सूचना मुख्य सूचना आयुक्त के द्वारा, मैंने आदेश को संलग्न कर यह supreme court के Chief Justice के नाम से मैंने यह आवेदन प्रेषित किया था। आप लोग देखें, मैंने यह आवेदन 16/5/2022 को लिखा और इसे इस पते पर प्रेषित किया है। आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। यह माननीय मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय supreme court का पता है। मैंने इसे 19/5/22 को स्पीड पोस्ट के माध्यम से प्रेषित किया था और इस संबंध में भी मैंने supreme court के PIO से आरटीआई लगाकर जानकारी मांगने का प्रयास किया है। मैंने आरटीआई लगा चुका हूँ, जवाब आएगा तो आपको इसकी भी जानकारी दे दी जाएगी। आशा है आप लोग भी भ्रष्टाचार के खिलाफ अवश्य लड़ेंगे तथा इस चैनल को सपोर्ट कर मुझे भी सपोर्ट करेंगे, जिससे मुझे भी अपना आत्मविश्वास बढ़ता रहे और मैं भी लगातार भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ता रहूँ। जय हिंद।